नमस्कार, मैं नाजमिन खान, आप देख रहे हैं SPN9 news. Jawaharlal Nehru university का मामला, जब से deepika padukone वहां गई है, जब से विवादों में घिर गई, जब से किसी के पास कोई मुद्दा नहीं बचा है, सिर्फ दीपिका ही एक मुद्दा बनकर रह गई है। सब उसको निशाने पर ले रहे हैं और उसी के जरिए निशाना साध रहे हैं छात्रों के ऊपर। उनको कभी आतंकवादी बताते हैं तो कभी देशद्रोही बताते हैं। अब ऐसे में दीपिका की फिल्म भी रिलीज हो चुकी है, 10 जनवरी उसकी, उनकी फिल्म रिलीज हो चुकी है और उसको लेकर काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। अ, दर्शक जा-, काफ़ी पसंद कर रहे हैं दीपिका की फिल्म छपाक को, लेकिन वहीं भाजपा सरकार की तरफ से लगातार विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है दीपिका के खिलाफ। अब ऐसे में आपको बता दें कि पटना में और ऐसे अलीगढ़ में कई ऐसे सिनेमा घर हैं जहां पर दीपिका की फिल्म को, अ, चलाने की अनुमति नहीं दे रहे हैं। वहां पर कुछ RSS संगठन के लोग हैं जो इस दीपिका की फिल्म को लेकर विवाद खड़ा कर रहे हैं और वहीं पर, अ, सिनेमाघरों के बाहर दीवारों पर पोस्टर लगा रहे हैं और कह रहे हैं कि अगर आपको दीपिका की फिल्म देखनी है, अगर आप में इतनी हिम्मत है तो आप पहले, अ, इंश्योरेंस करा लें आप अपना, उसके बाद इस फिल्म को ज़रूर देख सकते हैं। तो इसके साथ साथ आपको बता दें कि उस दीवार पर, अ, RSS के संगठन के कुछ लोग पंकज पंडित और, अ, दीपक शर्मा का नाम और फोटो दे रखा है और कहा है कि अगर आप फिल्म देखना चाहते हैं तो पहले इंश्योरेंस करा लें और ये नाम और ये, अ, लोग हैं आप इनसे करा सकते हैं। तो एक तरह से वो खुद ही विवादों में घिरते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं भाजपा को भी लपेटे में ले रहे हैं, जहां, अ, उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकार है और वहीं पर ऐसी घटना देखने को मिल रही है जहां पर RSS संगठन के लोग ऐसी हरकत करते हुए नजर आ रहे हैं। अब ऐसे में आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और उससे पहले आपको ये बता दें कि जिस तरीके से मामला देखा जा रहा है, जिस तरीके से जेएनयू में जो विवाद हुआ, जो घटना घटी, उसको लेकर अभी दोषियों की पकड़ तो नहीं हुई है, दोषियों को पकड़ा नहीं गया है, लेकिन उससे पहले दीपिका वहां गई और उसके बाद उनकी फिल्म को विवादों में ले लिया। अ, जहां कई जगहों पर, अ, फिल्म के टिकट फ्री में बांटे जा रहे हैं, जहां पर फिल्म देखने के लिए प्रेरित किया जा रहा है और एक इमोशनल स्टोरी है और एक, अ, रियल बेस्ड स्टोरी है। एक स-, अ, आपको बता दें कि लक्ष्मी अग्रवाल की स्टोरी है और उस बेस पे ये छपाक फिल्म है। और एक तरह से समाज को आईना दिखाने के लिए ये फिल्म बनाई गई है और उसी पर लेकर अब भाजपाओं की तरफ से विरोध हो रहा है। RSS संगठन इसका विरोध कर रहे हैं और भाजपा को निशाने पर ले रहे हैं। ऐसे में कई सरकारों पर सवाल खड़े होते हैं जिस तरीके से ये मामला सामने आ रहा है, जहां विपक्ष लगातार जनता के समर्थन में है, छात्रों के समर्थन में है, वहीं अब ये लोग लगातार दीपिका को टारगेट बनाए हुए हैं और दीपिका को टारगेट बनाते हुए इन सभी विपक्ष पार्टियों पर निशाना साध रहे हैं। कभी कहते हैं दीपिका को कि ये कांग्रेस पार्टी का समर्थन इसलिए कर रही है क्योंकि वो शामिल होना चाहती हैं। इससे आपको बता दें, इससे पहले दीपिका ने ये सब बातों को खारिज कर दिया है। लेकिन आपका क्या कहना है इस पूरे मुद्दे को लेकर, जिस तरीके से उनके पोस्टर को लेकर, उनकी फिल्म को लेकर ये विवाद खड़ा किया जा रहा है, क्या वो सही है, क्या गलत है, क्या है आपकी राय? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और देखते रहें SPN9news।